सुप्रीम कोर्ट में Article 370 के Abrogation को लेके जो Verdict आना था वो फाइनली आ चुका है। ये Verdict अगर आपको कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है तो इस वीडियो के एंड तक आप सारे कॉम्प्लिकेशन सॉल्व कर पाएंगे। थोड़ा आसान तरीके से इस Verdict को समझते हैं। थोड़ा बैकग्राउंड अगर आपको दूँ तो 5 अगस्त 2019 को भारत सरकार ने जम्मू कश्मीर के अंदर जो Article 370 और Article 35 ए इंप्लीमेंटेड था, जिसके अंदर कुछ स्पेशल प्रोविजन जम्मू कश्मीर को दिए गए थे, उसको एब्रोगेट कर दिया था, यानी कि हटा दिया था। 2019 में 5 अगस्त के बाद Article 370 एप्लीकेबल नहीं था जम्मू कश्मीर के ऊपर। अब ये पूरी कहानी शुरू होती है आसानी से समझने के लिए उन्नीस सौ सैंतालीस में, 1947 में 15 अगस्त को देश आज़ाद हुआ। उसके बाद सरदार वल्लभ भाई पटेल ने जवाहरलाल नेहरू के साथ मिलकर, तमाम नेताओं के साथ मिलकर सारे जो प्रोविंसेस थे उन सारे प्रोविंसेस को भारत का हिस्सा बनाने का एक नया अभियान शुरू किया, जिसके तहत भारत के सब एक यूनियन भारत का फॉर्म हो सके। इसमें जम्मू कश्मीर भी आता था। जम्मू कश्मीर के राजा हुआ करते थे राजा हरि सिंह। वो भारत का हिस्सा बनने के लिए शुरुआती तौर पर रेडी नहीं थे, ना वो भारत का हिस्सा होना चाहते थे ना पाकिस्तान का। अक्टूबर के महीने में पाकिस्तानी आर्मी ने जम्मू कश्मीर के ऊपर हमला बोला, क्योंकि वो कश्मीर को अपना हिस्सा बनाना चाहते थे। राजा हरि सिंह ने भारत से मदद मांगी, लेकिन टेक्निकली जम्मू कश्मीर भारत का हिस्सा तब नहीं था। तो भारत ने मदद करने के लिए एक शर्त रखी कि अगर राजा हरि सिंह इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पर साइन करते हैं तो भारतीय सेना कश्मीर की मदद करेगी, कश्मीर को डिफेंड करेगी पाकिस्तानी आर्मी से। 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को एक इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पे साइन करते हैं राजा हरि सिंह। इस इंस्ट्रूमेंट के अंदर राजा हरि सिंह भारत का हिस्सा होने को, कश्मीर को, जम्मू कश्मीर को भारत का हिस्सा बनने पर रजामंदी जताते हैं। कुछ कंडीशनल क्लॉज ऐड करते हैं कि मेरी ये ये कंडीशंस होंगी, और उसके बाद भारत का हिस्सा बन जाता है जम्मू कश्मीर। भारतीय सेना पाकिस्तानी आर्मी से लड़ती है, ये तमाम युद्ध होता है। इन कंडीशनल क्लॉजेस के चलते जम्मू कश्मीर भारत की सोवरेनिटी को रीइंस्टेट नहीं कर रहा था, ये कहा है सुप्रीम कोर्ट ने आज। ये कंडीशनल क्लॉज क्या था कि राजा जो हरि सिंह थे उन्होंने ये कहा था कि मैं जम्मू कश्मीर के ऊपर अपना राइट मान के चलूंगा। उसके बाद इन सारे कंडीशनल क्लॉजेस को देखते हुए Article 370 जो कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने मिलकर तय किया था कि Article 370 दिया जाएगा जम्मू कश्मीर को, इसके अंदर कुछ स्पेशल प्रोविजन दिए गए, अपना कॉन्स्टिट्यूशन दिया गया जम्मू कश्मीर को, उनका अपना फ्लैग था, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की भी बात की गई। इसके अलावा जम्मू कश्मीर के पास ये भी राइट थे कि जम्मू कश्मीर में कोई इंप्लीमेंटेशन या कुछ भारत सरकार को कानून बनाना है, कोई अमेंडमेंट करना है, तो जम्मू कश्मीर की स्टेट असेंबली का रिकमेंडेशन उसके लिए कंपलसरी था, भारत सरकार उसको ओवर रूल नहीं कर सकती थी। ये सारे प्रोविजन जम्मू कश्मीर को दिए गए। अब भारत सरकार ने ये तय किया कि Article 370 को एब्रोगेट करना है, हटाना है। एब्रोगेट करने के लिए कुछ कदम उठाने ज़रूरी थे। सबसे पहले ये किया गया कि साल 2018 में जब पीडीपी के साथ बीजेपी ने मिलकर सरकार बनाई, छः महीने बाद, सात महीने बाद वो सरकार गिरी और प्रेसिडेंट रूल इंप्लीमेंट कर दिया गया। इमरजेंसी, स्टेट इमरजेंसी लगा दी गई जम्मू कश्मीर के अंदर। सत्यपाल मलिक तब जम्मू कश्मीर के गवर्नर हुआ करते थे। छः महीने बाद इस इमरजेंसी को फिर से एक्सटेंड किया गया। इस इमरजेंसी के अंदर एक प्रोविजन ये था कि क्योंकि स्टेट की असेंबली अब खत्म हो चुकी है और स्टेट की असेंबली खत्म होने के बाद असेंबली के जो राइट्स थे वो राइट्स चले गए आपकी यूनियन के पास, जो पार्लियामेंट है, लोकसभा है, स्टेट असेंबली की तरह अब एक्ट करने लगी। इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए गवर्नमेंट ने स्टेट असेंबली का रिकमेंडेशन लेने की बजाय पार्लियामेंट का रिकमेंडेशन लिया और कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करते हुए Article 370 को एब्रोगेट कर दिया, यानी कि वहाँ से हटा दिया। जैसे ही Article 370 को हटाया गया तो जो स्पेशल स्टेटस दिया गया था जम्मू कश्मीर को, जिसके अंदर उनके पास अपना कॉन्स्टिट्यूशन था, अपना फ्लैग था और एक तरीके से भारत सरकार का कंट्रोल कम था, सिर्फ डिफेंस और फॉरेन अफेयर्स में भारत सरकार इंटरवीन कर सकती थी, ये सारी चीज़ें वहाँ से हट गई। भारतीय संविधान की हर एक चीज़ जम्मू कश्मीर पे लागू होने लगी, भारत सरकार का पूरा कंट्रोल जम्मू कश्मीर के ऊपर आ गया। अब आप जम्मू कश्मीर में लैंड खरीद सकते हैं, डोमिसाइल के इशू खत्म हो गए, ये सारी चीज़ें वहाँ पे होने लगी। जम्मू कश्मीर में बहुत से लोगों ने, बहुत से वकीलों ने एक पिटीशन फाइल किया सुप्रीम कोर्ट के अंदर। सुप्रीम कोर्ट से कहा कि सर हमें लगता है कि भारत सरकार ने जिस तरीके से Article 370 को हटाया है ये बहुत गलत है, आप इसके ऊपर एक बार अपनी Verdict सुनाइए। आज वो Verdict आया है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जिस तरीके से Article 370 को हटाया गया था वो बिल्कुल कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड था। Article 370 के Abrogation को कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड माना है सुप्रीम कोर्ट ने। साथ ही साथ ये भी कहा है कि स्टेटहुड रीइंस्टेट कर दिया जाए। अभी दो यूनियन टेरिटरीज हैं, लद्दाख और जम्मू कश्मीर, उसमें कहा है कि स्टेट को हुड को रीइंस्टेट कर दिया जाए और 2024 के सितंबर तक इलेक्शंस कराए जाएँ। ये Verdict आया है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा है कि इमरजेंसी के अंदर पूरा अधिकार था भारत सरकार के पास स्टेट असेंबली की तरह एक्ट करने का, लोकसभा के पास स्टेट असेंबली की तरह एक्ट करने का और कोई भी फैसला लेने का, तो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन को भंग नहीं किया गया है 370 को एब्रोगेट करने के लिए। ये मोटा माटी आप पूरे इस अगर Verdict को ब्रेक डाउन करना चाहें दो तीन पॉइंटर्स में, तो ये वो तीन पॉइंटर्स थे। और भी खबरों के साथ हम आप तक जुड़ते रहेंगे। Article 370 के ऊपर अभी हमारी कवरेज जारी रहेगी, आप जुड़े रहिए Mojo Story के साथ। तब तक देखने के लिए शुक्रिया, नमस्कार। कैमरा पर्सन मदन लाल के साथ हर्षित शर्मा, Mojo Story.